प्यारे पपरदेश वाशियों, पिछले दिनों में हिमाचल पर देश में करोना वाइरस के मामले थम गए थे, नए मामले नहीं आये थे, हम बहुत संतोश में थे, बहुत खुशी में थे, लेकिन दोर फिर से शुरू हो गया पिछले कल भी दो मामले नए आए और उसके साथ परसूं भी एक मामला नए आया और पुल मिला करके हिमाचल परदेश में करोना वारिस किया हो जो पॉजिटिव मामलू का जो आंकड़ा 35 पहुंच गया है ऐसे में हिमाचल परदेश में भी यहां तक पहुंचना हम सब के लिए चिंटा का विशह है लॉकड़ाउन की बज़ा से बहुत सारे हिमाचल के हमारे बच्चे बहुत सारे हिमाचल के लोग दूसरे परदेशों में फंसिव हुए हैं बार-बार उनकी ओर से आगरे आ रहा है कि हम हिमाचल आना चाहते हैं अपने घर जाना चाहते हैं मैं उन भाई और बहनों से सबसे निवेदन करना चाहूंगा कि हिमाचल आपका है आपका घर है आपका विनंदन है स्वागत है लेकिन उसके बाब जूद ये परसित्यां अलग तरह की हैं इस बात को हमको समझने क्याप शक्ता है और आप इतने दिनों तक लॉक्डाउन में 21 दिन तक जब पहला आगरे आदन्य पधान मंत्री जी का हुआ था उसका भी आपने पालन किया अपने स्थान परी रहे अपने स्थान से बाहर नहीं निकले और उसके साथ साथ में दूसरे लॉक्डाउन के लिए जब पधान मंत्री जी ने आगरे किया वो शुरू हुआ और उसके लिए भी आप मनस्तित्य को बना तरके रखेंगे ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ मैं एक बात जुरूर कहना चाहता हूँ बहुत सारे बच्चे फोन कर रहे हैं बहुत सारे लोग फोन कर रहे हैं कि हमको हिमाचल आने दिया जाए और ऐसी परस्थिती में मैं सिर्व इतने ही कहना चाहता हूँ अगर आप आना भी चाहते हैं तो भी आपको घर जाने से पहले 14 दिन के लिए कॉरंटाइन में रहना पड़ेगा वो परसिती में समस्ता हूं कि आपके लिए और भी कठिन होगी क्योंकि वर्तमान में जहां हैं आप वहां हो सकता इससे बहतर हैं और वहां जब कॉरंटाइन में रहना पड़ेगा और हिमाचल में आने के बाद अपने जिले के बॉडर में आपको कॉरंटाइन के लिए बैठना पड़ेगा रुखना पड़ेगा 14 दिन तक ऐसी परसिती में आपको और भी मांसिक रूप से भी परिशानी होगी ऐसे में मेरा निवेदन है बिनमबर निवेदन है कि आप फिलहाल इतना समय जहां आपने आदनिया पड़ान मंत्री जी के आगरे का पालन करते हुए गुजारा है कुछ वक्त और गुजारिए हम उम्मीद करते हैं आने वाले समय में हलात सुधरेंगे हलात ठीक होंगे कुरोना वारिस पर जीतना बहुत जरूरी है ये मुझे आप सबसे निवेदन करना है दूसरी बात और भी मैं कहना चाहता हूँ बहुत बड़ी संख्या में जो लोग हिमाचल परदेश में आये भी थी उनको घर जाने से पहले कुरंटाइन में रहना पड़ा इसलिए मेरा आप सबसे इस बात लिए निवेदन है कि उचित होगा जानकर्षनाई में आपने बहुत सारा वक्त अभी तक का जो हमारे साथ सहन किया है गुजारा है और ऐसे में कुछ वक्त और गुजार ये इसमें आप सब का भी भला होगा और आपके परिवार आपके प हैं हमसे जो भी मदद की जा सकती हैं वो मदद पहुंचाने की कोशिश करेंगे हम बहुत आवश्चक होगा जिसके परिवार में कोई घटना दुर घटना हो गई है कोई बिमार हो गया है ऐसी परस्थिती में लाने की ब्यवस्ता करने की अगर बात आती है लेकिन फिर भी उस हैं वहीं पर रुकें आप सब के सहों के लिए बहुत बहुत आभात बहुत धन्यवाद नमस्कार जाहिए